आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, Chemistry, Physics और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hello friends, तो हमारे पास एक ऑर्गेनिक Chemistry का सवाल है। सवाल में दिए consider the following diazonium ions, चार आयंस दिए हैं। The order of reactivity with diazo-coupling with phenol in the presence of dilute NaOH is, यानी डाइल्यूट NaOH के प्रेजेंस में इनमें से जो आयंस हैं इन, इनका ऑर्डर ऑफ रिएक्टिविटी क्या होगा diazo-coupling रिएक्शन में phenol के साथ। तो diazo-coupling रिएक्शन होती है वो एक तरह से इलेक्ट्रोफिलिक एरोमेटिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन होती है, जिसमें इलेक्ट्रोफाइल्स होते हैं ये diazonium ions, यानी ये चारों ये जो हैं ये इलेक्ट्रोफाइल्स होते हैं। और जो रेट ऑफ रिएक्शन है या जो रिएक्टिविटी है वो बढ़ती है, वो बढ़ा सकते हैं हम लोग इलेक्ट्रोफिलिसिटी बढ़ा के इलेक्ट्रोफाइल की। इलेक्ट्रोफिलिसिटी बढ़ाना मतलब इलेक्-, जो इलेक्ट्रोफाइल है उसे इलेक्ट्रॉन के लिए और भूखा कर देना, यानी जो उसकी इलेक्ट्रोफिलिक साइट है यानी ये वाली एन टू प्लस वाली, उसे इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट बना देना, उसके, उससे इलेक्ट्रॉन और खींच लेना ताकि वो इलेक्ट्रॉन के लिए भूखा हो जाए और वो और ज़्यादा इलेक्ट्रोफिलिसिटी उसकी बढ़ जाए। तो इलेक्ट्रॉन खींचने वाले ग्रुप तो सिर्फ एक ही में लगा है एन ओ टू यानी पार्ट टू में, बाकी सब में तो N M E two, O C S three, C S three ये इलेक्ट्रॉन रिपेलिंग ग्रुप हैं या इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप है। तो जो सबसे ज़्यादा रिएक्टिविटी होगी वो होगी पार्ट टू एन ओ टू में, क्योंकि ये minus M minus I effect show करके एन एन टू प्लस से इलेक्ट्रॉन्स अपनी तरफ सारे खींच लेगा और इसकी इलेक्ट्रोफिलिसिटी बढ़ा देगा सबसे ज़्यादा। तो सबसे ज़्यादा हो गई एन ओ टू में। अब बात करें इन तीनों की, तो इनमें से टू के बाद आएगा फोर, क्योंकि ये सिर्फ प्लस आई इफेक्ट शो करता है, ये मीजोमेरिक इफेक्ट या हम लोग plus M plus R effect कहते हैं वो नहीं शो करता, यानी टू के बाद आ जाएगा फोर। अब बात करी जाए एन एम ई टू और ओ सी एस थ्री में। अब एन एम ई टू और ओ सी एस थ्री दोनों ही हमारे प्लस एम इफेक्ट शो करते हैं, लेकिन जो हमारा ओ सी एच थ्री ग्रुप है ये माइनस आई भी शो करता है हल्का हल्का, ये दोनों ही हमारे प्लस एम इफेक्ट शो करते हैं, लेकिन जो एन एम ई टू का प्लस एम इफेक्ट है वो ज़्यादा स्ट्रॉन्ग होता है as compare to O C S three के प्लस एम इफेक्ट से। यानी जो हमारा एन एम ई टू का प्लस एम इफेक्ट है वो ओ सी एस थ्री के प्लस एम इफेक्ट से ज़्यादा स्ट्रॉन्ग होता है। यानी जो फर्स्ट वाला हो गया एन एम ई टू, इसमें सबसे कम होगी रिएक्टिविटी क्योंकि इसका प्लस एम इफेक्ट सबसे इनके सबके कंपेरिजन में मैक्सिमम है प्लस एम इफेक्ट, यानी सबसे ज़्यादा प्लस एम इफेक्ट से इलेक्ट्रॉन पुश करके इलेक्ट्रोफिलिसिटी घटा देगा एन टू प्लस की, यानी जो सबसे लीस्ट रिएक्टिविटी होगी वो होगी वन में, सबसे ज़्यादा होगी टू में, टू के बाद फोर, यानी बचा क्या बीच में आ गया थर्ड। तो जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा सबसे ज़्यादा सेकंड में, उसके बाद फोर्थ में, उसके बाद थर्ड में और सबसे आखिरी में फर्स्ट, क्योंकि इसका प्लस एम इफेक्ट सबसे ज़्यादा था, फिर उस, ये भी प्लस एम इफेक्ट शो कर रहा था लेकिन एन एम ई टू से कम, ये सिर्फ प्लस आई इफेक्ट शो कर रहा था, कोई भी प्लस एम इफेक्ट था ही नहीं, और ये minus M minus I effect show कर रहा था। तो करेक्ट आंसर हो गया हमारा बी पार्ट। धन्यवाद।
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।